देखिए, आज हम समझने वाले हैं कि ये UPSC होता क्या है। UPSC एजेंसी है, UPSC विभाग है, UPSC कोई मंत्रालय है, मिनिस्ट्री है, या UPSC कोई गवर्नमेंट है, क्या है ये UPSC? देखिए, UPSC को लेकर बहुत सारे डाउट आते हैं। देखिए, कई बार होता क्या है कि आपने सुना होगा कि कई लोग बोलते हैं हम UPSC कर रहे हैं, तो कई लोग बोल देते हैं हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं, तो कई लोग बोलते हैं हम UPSC सीएसई की तैयारी कर रहे हैं, तो कई लोग बोलते हैं हम IAS की तैयारी कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें अलग-अलग हैं। अब देखिए, IAS, IPS, IFS ये चीज़ें अलग हैं, UPSC ये चीज़ अलग है। अब ये UPSC क्या है आखिर, अगर हमसे पूछा जाए कि बताइए UPSC क्या होता है, तो हमारा जवाब क्या होगा? देखिए, यहाँ पर शॉर्ट तरीके से लिखा गया है UPSC. UPSC की फुल फॉर्म तो जैसे कि जानते होंगे, बेसिक चीज़ है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो यहीं से समझ में आता है कि ये यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि ये कमीशन क्या होता है। देखिए, कमीशन के लिए हिंदी में आयोग बोलते हैं। तो ये आयोग क्या है, मतलब UPSC कोई एग्जाम है या UPSC कोई एग्जाम का तरीका है या UPSC कोई विभाग है? तो देखिए, सिंपल सा समझिए, UPSC एक कमीशन है, हिंदी में कहें तो UPSC एक आयोग है। इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा समय-समय पर अलग-अलग जिम्मेदारियां दी जाती हैं, लेकिन संविधान के अनुसार, कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार इसका काम यह है कि सिविल सेवाओं पर भर्ती करना। जो सिविल सेवाएं सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आती हैं उन पर भर्ती करना UPSC की जिम्मेदारी है, कर्तव्य है, दायित्व है। अब यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट, जैसे कोई एक एग्जाम हो रहा है, उसमें और सर्विसेज जोड़ने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट बोल सकती है, या किसी एक सर्विस को एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम में ट्रांसफर करने के लिए भी बोल सकती है। ये सभी अथॉरिटी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होती हैं। इनका दायित्व ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो इनके लिए निर्देश मिलता है कि इतनी वैकेंसियां हैं, इतने कैंडिडेट हमारे लिए चाहिए, तो इनका काम है उस पर भर्ती करना। तो देखिए, तो सवाल ये आता हो कि, कि आखिर किसने कहा कि UPSC को बनाया जाएगा? तो मैं आपको बताता हूं कि UPSC को बनाया जाएगा, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को बनाया जाएगा, ये बात किसने कही है? ये बात हमारे संविधान में आर्टिकल 315 से लेकर 323 तक, ये सारे जो आर्टिकल बीच में आएंगे उसमें कही गई है। आप उसमें जब संविधान पढ़ेंगे तो उसके जब आर्टिकल पढ़ेंगे उसमें 315 से लेकर 323 के बीच में आप देख सकते हैं, वहां पर बताया गया है कि एक आयोग मतलब एक कमीशन बनाया जाएगा, उसके सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी, उनकी पदावधि क्या होगी, मतलब उनका जो ऑफिस का पीरियड है वो क्या होगा, उनकी क्या क्वालिफिकेशन होंगी, ये सारी चीज़ों के बारे में बताया गया है।
किसी के बारे में ज़्यादा अच्छे से बता दिया गया है तो किसी के बारे में बहुत ही शॉर्ट में बताया गया है। तो ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए आपको कि मतलब UPSC होगा, ये कहाँ पर कहा गया है, किसके बेस पर हमने UPSC को बनाया। तो संविधान हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के बेस पर UPSC को बनाया गया है। अब देखिए, केवल UPSC को नहीं, उन्हीं आर्टिकल में यह भी बताया गया है कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन भी होगा एक, मतलब राज्य लोक सेवा आयोग भी होगा जो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में आने वाली सिविल सेवाओं पर भर्ती करेगा। तो देखिए, जो स्टेट पीएससी होता है उसका काम होता है जो राज्य सरकार के अंडर में जो सिविल सर्विसें आती हैं उन पर भर्ती करना। और जो UPSC का काम होता है ये केवल दो टाइप से देखता है, एक वो जो ऑल इंडिया सर्विस होती हैं, जैसे कि IAS, आईपीएस और आईएफएस, और इसके अलावा सेंट्रल सिविल सर्विस, ठीक है, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट की सिविल सर्विस है उन पे भर्ती करना। देखिए, ऑल इंडिया सर्विस और central civil service, central government की सिविल सर्विस, इन दोनों में काफी अंतर होते हैं। अब हम ये बात करते हैं कि जो लोग ये बोलते हैं कि हम UPSC कर रहे हैं, अरे भाई UPSC कोई कॉलेज नहीं है, UPSC कोई डिप्लोमा नहीं है, UPSC कोई इंस्टीट्यूट नहीं है जो आप कर रहे हैं। UPSC एक कमीशन है भाई, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, और कमीशन को करना नहीं होता है। और जो लोग ये बोल देते हैं हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं, तो फिर भी डाउट वाली चीज़ है कि भाई UPSC की आप तैयारी कर रहे हैं तो UPSC कोई एक एग्जाम नहीं कराता है कि केवल IAS या आईपीएस। अरे UPSC बहुत सारे एग्जाम कराता है, जैसे ही मेडिकल सर्विस और इंजीनियरिंग सर्विस, ठीक है, और बहुत सारे एग्जाम हैं, एनडीए और सीडीएस, ठीक है, जो डिफेंस में जाते हैं, तो बहुत सारे मतलब एग्जाम हैं। तो ऐसा बोलना भी गलत है कि हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं। में यही हो गया है कि जो IAS आईपीएस मतलब जो सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें IAS, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस शामिल होता है, वो डायरेक्टली यही बोल देते हैं हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं। तो UPSC एक कमीशन है जिसका काम मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि UPSC क्या होता है, UPSC की स्थापना, UPSC को क्यों बनाया गया है, UPSC का काम क्या होता है, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। तो आज के बाद आपको डाउट नहीं रहना चाहिए कि UPSC क्या होता है और ये क्या करता है।